जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो दही बल्ले बनाने की शेयर की थी तो बहुत ज़्यादा कमेंट्स आए थे कि उनके साथ जो mint chutney और sauth chutney बनाई जाती है, वो रेसिपी भी शेयर करें। तो आज मैं आपको दोनों ही चटनी बनाना सिखाऊंगा एकदम परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। और इसके साथ स्पेशल मसाला ऐड करेंगे ना sauth chutney में, आपकी sauth chutney बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी और आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, दो से तीन मंथ तक ये ख़राब भी नहीं होती है। सबसे पहले आपने इमली लेनी है, तो दो सौ ग्राम यहाँ पर मैंने सीड वाली इमली ली है। इसको आपने छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देना है, देखिए इस तरह से। इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड करना है। तो जब भी आपने इमली को मेल्ट करना हो, सॉफ्ट करना हो, तो इसमें गर्म पानी डालें। दस मिनट में आपकी इमली जो है अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएगी। ये देखिए मैंने इसमें गर्म पानी ऐड किया है और 10 मिनट के बाद आप देखेंगे पानी जो है वो ठंडा हो जाएगा और जो इमली है उसका जितना पल्प है वो अलग हो जाएगा। तो इसको आपने ना हल्का सा मैश कर लेना है ताकि सारे का सारा पल्प जो है अच्छी तरह से निकल जाए। और मैश करने के बाद आपने इसको मोटी सी छन्नी लेनी है, उसमें इसको छान लेना है ताकि इमली के जो बीज है ना वो अलग हो जाएं। ये देखिए इस तरह से इसके सारे पल्प को अलग कर दीजिए। और इसके ऊपर आपने थोड़ा सा पानी और डालना है ताकि जितना भी इमली में पल्प रहेगा ना वो पूरे का पूरा निकल जाए। या फिर आप इसको दोबारा से बाउल में भिगोइए, थोड़ा सा मैश कीजिए, जितना भी पल्प रहेगा ना वो अच्छी तरह से निकल जाएगा और इसकी वेस्टेज भी नहीं होगी। तो इस तरह से आपने पहला काम तो ये कर लेना है। अब दूसरा हमें क्या चाहिए होगा, इसके साथ में हमें ना गुड़ चाहिए होगा। तो 200 ग्राम इमली ली है, 300 ग्राम आपने गुड़ का यूज़ करना है। गुड़ को छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए क्योंकि अगर बड़े बड़े पीसेस डालेंगे मेल्ट होने में टाइम लगता है। और ये देखिए इमली का पल्प यहाँ पे मैंने कढ़ाई में डाल दिया है और बाउल के नीचे थोड़ा सा पल्प रह जाएगा, उसको अपने हटा देना है। कई बार इमली में ना रेत वगैरह रहती है तो वो जो रेत होती है बाउल के नीचे बैठ जाती है। और इमली के साथ में आपने इसमें गुड़ भी ऐड कर देना है। अगर आपके पास गुड़ ना हो आप इसकी जगह शुगर का यूज़ भी कर सकते हैं, चीनी भी डाल सकते हैं। गैस की फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम में आपने इमली को पकाना यहाँ पे शुरू कर देना है और थोड़ी देर आपने पलटा भी चलाते रहना है यहाँ पे। और एक छोटा चम्मच भर के आप इसमें देगी मिर्च पाउडर या kashmiri mirch powder ऐड कर दीजिए। इससे ना हमारी जो sauth chutney बनेगी उसमें कलर अच्छा आएगा और थोड़ा सा हमारी चटनी जो तीखी भी हो जाएगी। और बीच बीच में आपने पलटा चलाते रहना है ताकि जो हमने इसमें गुड़ ऐड किया है वो कढ़ाई के नीचे ना चिपके। और ये देखिए जैसे यहाँ पे बॉयल होना शुरू हो जाएगा, इसके बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम कर देनी है और मीडियम फ्लेम में आपने चटनी को कम से कम पंद्रह मिनट तक पकने देना है। तब तक वो मसाला बना लेते हैं जिससे इस चटनी में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर और टेस्ट आता है। एक पैन लेना है आपने, तीन छोटे चम्मच साबुत जीरा ऐड करना है आपने इसमें और इसके साथ में दो छोटे चम्मच saunf ऐड करनी है। saunf के साथ में एक से डेढ़ चम्मच आप काली मिर्च ऐड कर दीजिए। saunf से हमारी sauth chutney में अच्छा फ्लेवर आएगा। और जो काली मिर्च डाली है, केवल हम खट्टा मीठा खाते हैं ना, गला पक जाता है, तो ये जो काली मिर्च है उसके लिए बहुत ही बेहतरीन होती है, इससे हमारा गला वगैरह ख़राब नहीं होता है। अब आपने गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और मीडियम फ्लेम में जब तक इसमें डार्क कलर नहीं आ जाता है थोड़ा सा, तब तक आपने इनको ड्राई रोस्ट कर लेना है। वैसे तो हम भुना और जीरा पाउडर डाल देते हैं, बट ये मसाला आप डाल के देखिएगा बस sauth chutney में ज़बरदस्त आपकी चटनी बन के तैयार होगी। और जो मसाला हमने तैयार किया ना, इसको आपने थोड़ा ठंडा होने देना है और इसको कूट लेना है या बेलन से क्रश कर लेना है। देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं चटनी को पकते हुए और हमारी जो चटनी है थोड़ी सी थिक भी हो चुकी है। अब इसके बाद आपने वो मसाला ऐड करना है जो मसाला मैंने यहाँ पे बना के रखा है। देखिए मैंने इसको ना बेलन से क्रश कर लिया था, पीसना नहीं है मिक्सी ग्राइंडर जार में, या बेलन से क्रश कीजिए या फिर इसको कूट लीजिए दरदरा सा। तो डेढ़ चम्मच देखिए मैंने वो मसाला ऐड कर दिया है। जब भी आपने चटनी बनानी हो थोड़ा सा मसाला डाल सकते हैं। आधा चम्मच आपने नमक ऐड करना है, एक चम्मच आपने सौंठ पाउडर ऐड करना है और एक छोटा चम्मच आपने काला नमक ऐड करना है इसमें। और इन सारे मसालों को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अगर आपको लगे आपकी चटनी ज़्यादा ही थिक हो रही है, थोड़ा सा पानी का यूज़ कर सकते हैं आप यहाँ पे। और ये देखिए चटनी हमारी अच्छी तरह से यहाँ पे थिक हो चुकी है। जो मसाले हमने डाले हैं दो से तीन मिनट तक आपने इन मसालों को भी थोड़ा सा पका लेना है। और लास्ट में आप इसमें थोड़े से मेलन सीड या फिर काजू डालना चाहें तो वो थोड़े से आप ड्राई रोस्ट करके डाल सकते हैं चटनी में। और ये देखिए हमारी जो sauth chutney है बनके तैयार हो चुकी है। आप इसको ठंडा करके फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, दो से तीन मंथ तक ये ख़राब भी नहीं होती है। आप mint chutney बना लेते हैं। यहाँ पे मैंने 80 ग्राम धनिया लिया है, डंठल के साथ ही ऐड किया है, पत्ते पत्ते नहीं डाले धनिया के। और 20 ग्राम इसमें मैंने mint ऐड की है। तो mint आपने कम डालना है, धनिया ज़्यादा डालना है। चार हरी मिर्च डाली है, दो क्यूब इसमें बर्फ़ के ऐड करेंगे। आप बर्फ़ को डालना चाहें तोड़ के भी डाल सकते हैं। इससे क्या होता है, बर्फ़ के साथ आप धनिया और पुदीने को पीसते हैं, उससे चटनी का कलर जो है डार्क नहीं होता है, एकदम ग्रीन आता है। ये देखिए अच्छे से मैंने इनको पीस लिया है। इसके बाद आपने इसमें डेढ़ सौ ग्राम दही ऐड करना है। तो डेढ़ एक सौ पचास ग्राम मैंने दही लिया है। अच्छी तरह से उसको पहले ना बिस्कर से फेंट लेते हैं। पतली दही का यूज़ नहीं करना है, थिक दही लेनी है आपने। और इसमें आपने थोड़ा सा नमक ऐड करना है दही में, और इसके साथ में आप इसमें थोड़ा सा काला नमक डाल दीजिए। आधा चम्मच आपने इसमें भुना हुआ जीरा पाउडर डालना है और इसके साथ में आधा चम्मच आप इसमें chat masala powder डाल दीजिए। और जो हमने पेस्ट बना के रखा था उसके बाद इसमें से वो पेस्ट भी ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे मैंने पूरा पेस्ट नहीं ऐड किया है, थोड़ा सा बचा लिया है। और इसके साथ में आप थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास धनिया और mint का पेस्ट बच जाए आप उसको डीप फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। जब भी आपने चटनी बनानी हो उसका यूज़ कर सकते हैं। और अच्छी तरह से सारे ingredients को मिक्स कर लेते हैं। तो ये हमारी दोनों चटनी तैयार हो चुकी है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.